अलो माई दियर फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो यम यम टमी फूट रेसिपी आज मैं बना रहा हूँ बोधी सिम्पल और टेस्टी प्राउंस रवा फ्राई इस रशिपी के लिए आप मार्केट से क्लीन किया हूए फिश भी ले के आ सकते नहीं तो आप इस वीडियो में दिकाने जैसा इस तरह से आप प्राउंस को घर पे ही क्लीन कर सकते हैं प्राउंस को क्लीन करते बस बहुत ही ध्यान रखने वाला चीज़े इसका जो फेट है बहुत ही अच्छी तरह से साफ करना चाहिए एक पार अच्छी तरह से प्राउंज को क्लीन करने के बाद इसको अच्छी तरह से वाश करके मैं यहाँ पे दो चमच टर्मरेंट जूस एड़ कर रहा हूँ उसके बाद एड़ कर रहा हूँ स्वाद अनुसर नमाद मुष्ण उसके बाद मैं यहाँ पे एड़ कर रहा हूँ स्वाद अनुसर लाल मिर्च पाउडर और एक आदा चमच फल्दी पाउडर और मैं यहाँ पे एड़ कर रहा हूँ एक आदा चमच होमेड गरम मसाला उसके बाद में याँ पे एक चम्मच स्पेशल जिंजर गार्लिक पेश्ट आड़ करके अच्छी तरह से मिक्स करके एक आदा गंटे के लिए मेरिनेशन के लिए रख रहा हूँ इस स्पेशल जिंजर गार्लिक पेश्ट का भी वीडियो अपलोड किया हूँ आप एक बार जरूर देखिए नेक्स्ट मेर रवा में आड़ कर रहा हूँ पॉटर टीस्पून नमग, पॉटर टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, पॉटर टीस्पून गराम मसाला एड़ करके एक अच्छी तरह से मिक्स करके रख रहा हूँ मैरिनेशन के लिए रखा ववा प्राउंस अभी आदा गंटा हो चुका है, अब मैं रवा में अच्छी तरह से कोट करके ले रहा हूँ रवा में अच्छी तरह से प्राउंस कोट करके हो चुका है, अभी हमें इसे फ्राई करके लेना है प्राउंस फ्राई करने के लिए मैं याँपे सनफ्लोवर ओयल का इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप चाहिए तो आपको कौन सा भी पसंद का कुकिंग ओयल यूज़ कर सकते है टेल एक बार अच्छी तरह से गरम होने के बाद प्राउंस को हमें फ्राई करके लेना है प्राउंस को फ्राई करते वक्त जान रखिए फ्लेम को हाई में मत रखिए एक बार ऑईल गरम होने के बाद फ्लेम को मेडियम करके आपको फ्राउंस को फ्राई करके लेना है प्राउंस को फ्राई करते वक्त लिड को क्लोस करके फ्राई कीजिए इसे प्राउंस रवा फ्राई जूसी और सॉफ्ट बनता है तेड़ से दो मिनिट तक लिड क्लोस करके फ्राई करने के बाद लिड को ओपन करके हमें इसे दूसरे सेड में भी अच्छे तरह से फ्राई करके लेना है प्रॉंस बहुत ही सॉफ्ट पिश है इसे पकने के लिए बहुत कम समय लगता है इसे ज़्यादा देर तक फ्राई किया तो पिश हार्ड होने का चांस रहते हैं सारा प्राउंस को एक बाद तवा में सेड डर्न करने के बाद फिर सेम प्रोसेस आपको लिड क्लोज करके देट से दो मिनिट तक ही फ्राई करना है प्रेंट्स आप वीडियो में देख सकते हैं अमारा प्राउंस रवा फ्राई बन के तयार हैं मैं आपे इसे टिशू पेपर में सारा प्राउंस प्राई को निकाल के ले रहा हूं मिनिममम इंग्रेडियन्ट इस्तेमाल करके रेस्टोरेंट चैसा भौती बढ़िया प्राउंस रवा फ्राई बन के तयार है इस रसिपी को एक बात जरूर आप गर पे ट्राई कीजिए वीडियो पसंद आगए तो लाइक कीचिए शेर कीचिए चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए इसे तरह आवर एक इंट्रेस्टिंग रसिपी के साथ फिर वपस आओंगा अंटिल देन बाई फ्रम विश्वास